दोस्तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं रेनल्ड काईगर के RXT वीरिंट के बारे में जो की सेकिंड टोप वीरिंट है हम दोस्तो आपको बताएंगे रेनल्ड काईगर के RXT वीरिंट में आपको कौन-कौन से फीचर्स मिल जाते हैं और अगर दोस्तों आप जानना चाते हैं, रेनलोड कायगर के RxC और RxL विनिट में कौन-कौन से फीचर्स मिलते हैं, उसका वीडियो आपको अमारी YouTube चैनल पर मिल जाएगा, और लिंक नीचे description में भी दिया गया है, तो चलिए दोस्तों इस वीडियो का हम शुरू करते हैं उससे पहले दोस्तों अभी तक आपने अमारी YouTube चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है, तो अमारी YouTube चैनल को भी सस्क्राइब कर लें, पास वाले बेल आइकन को भी दबा लें, इसी तरह के लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए, तो सबसे पहले दोस्तों हम बात करेंगे काय कायगर के सभी विरिंट की प्राइज देख सकते हैं, कायगर के RVC disguise with Chevron Banks देख सकते हैं, कायगर के RVC विरिंट में आपको सभी और सभी एंजिन option वर सभी transmission मिल जाते हैं, RxT Virenτι की प्राइस थे 1.0 पेरो और जिर्थो में नाग 1,6 में वहीं EMT मेरे आपको ये 7,5 में मिल हाथा बाती से 9,6 रूपे आपको 1200000 рूपे में उसका लबाई दोस्तंव यहां बाकी सभी Virenτι की प्राइस भी देख सकते हैं अब बात करते हैं दोस्तों इस गड़ी की डैमिंजन्स के बारे में रेनल्स काईगर की लंबा ही यह आपर आपको 3991 mm की मिल जाती है चोड़ा ही आपर आपको 1750 mm की दी गई है और हाइट ही आपर आपको 1600 mm की मिल जाती है वहीं बात करें काईगर के एंजन स्पेसिपिकेशन के बारे में तो यह आपर आपको 2 एंजन दी एगें नॉर्मल पेट्र अजन और टर्बो-चार्ज पेट्र उंजन पहला एंजन है आपको 1.0 लिटर का नॉर्मल पेट्र उंजन दीएगा यह इंजन दोस्तों आपको 5P Speed Manual Transmission और CVD Transmission के साथ में दिया गया है अब दोस्तों हम बात करते हैं काईगर के RX-T Brand के exterior design और interior के बारे में काईगर के RX-T Brand की front profile में दोस्तों आपको LED daytime running lights मिल जाती है और chrome की front grill यहां पर आपको दी गई है बात करें side profile की तो यहांपर आपको body color के door handle दिये गए है और turn indicator यहांपर आपको overbeam के उपर ही मिल जाता है silver color की roof rails यहांपर आपको मिल जाती है और 5 spoke stainless wheel यहांपर आपको मिल जाते है rear profile में दोस्तों आपको C shape के LED tail lamp दिये गए है sporty rear spoiler यहांपर आपको मिल जाता है interior की दोस्तों अगर हम बात करें तो 3 spoke steering wheel यहांपर आपको दिया गया जिसके उपर के आपको steering mounted audio control मिल जाते है black interior door handle यहांपर आपको मिलते है chrome finish में gearbox यहांपर आपको मिल जाता है center armrest यहांपर आपको दिया गया है उसी के साथ में दोस्तों यहांपर आपको touch screen infotainment system भी मिल जाता है RXT variant में turn load काईगर के RXT variant में interior और exterior में मिलने वाले सभी features की list दोस्तों यहांपर आप देख सकते हैं अब हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इसमें मिलने वाले features के बारे में सबसे पहला यहांपर हम बात करेंगे इसमें मिलने वाले सभी safety features के बारे में safety के लिए दोस्तों आपको RXT variant का अंदर rear parking sensor मिल जाते हैं driver and passenger airbag यहांपर आपको दिया गया है और two side airbag भी यहांपर आपको मिल जाते हैं RXT variant में अब हम बात करते हैं काई करके RXT variant में मिलने वाले सभी comfort and convenience feature के बारे में तो comfort के लिए दोस्तों आपर आपको manual AC मिल जाता है with rear AC vents में आपर आपको दिये गये हैं front and rear power windows आपर आपको दिये गये हैं electrically adjustable ORVM का feature आपर आपको दिया गया है 12V का charging socket आपर आपको मिल जाते हैं जो कि front and rear दोनो side में आपको दिया गया है rear parcel tray आपर आपको मिल जाती है day and night IRM का feature आपर आपको दिया गया है height adjustable driver seat मिल जाती है driver seat के height को दोस्तों आपर आप उपर नीचे कर सकते हैं front and rear adjustable headrest दिये गये है seat के headrest को भी दोस्तों आपर आपको अपने साबसे adjust कर सकते हैं rear center armrest दिया गया है जिसमें कि आपको cup holder का feature भी मिल जाता है उसके साथ में दोस्तों आपको rear wiper का feature दिया गया है और rear washer भी यहाँ पर आपको मिल जाता है rear parking camera यहाँ पर आपको दिया गया है comfort feature की list दोस्तों आपर आप देख सकते हैं इस table में यह सभी feature यहाँ पर आपको दिये गए है rxt variant में अब बात करते हैं काईगर के rxt variant में मिलने वाले multimedia system के बारे में तो यहाँ पर आपको floating touch screen system दिये गया है जिसके अंदर के आपको 4 speaker मिल जाते हैं USB AUX और Bluetooth की connectivity इसमें आपको दिये गई है और smartphone connectivity भी इसमें आपको मिल जाती है यह सभी features दोस्तों यहाँ पर आपको मिल जाते हैं काईगर के rxt variant में अगर हम बात करें इसमें मिलने वाले color options के बारे में तो काईगर के rxt variant में आपको सभी color option मिल जाते हैं यहाँ पर आपको red color मिल जाता है blue color यहाँ आपको मिल जाता है silver color यहाँ आपको मिल जाता है gray color यहाँ आपको दिये गया है white color मिल जाता है और brown color यहाँ आपको मिल जाता है जो कि दोस्तों आपको RxC, RxL और RxT variant के अंदर मिल जाते हैं Kyger में दोस्तों आपको कुछ accessories पेक भी मिल जाते हैं जैसे कि आपको smart plus pack दिया गया है smart pack मिल जाता है, SUV pack मिल जाता है, attractive pack मिल जाता है और essential pack मिल जाता है इन सभी pack के साथ में दोस्तों आपको कुछ extra features मिल जाते हैं तो यह सभी features दोस्तों आपको मिल जाते हैं रेनोड काईगर के RxT variant में अगर आपको जानना चाते हैं, रेनोड काईगर बेस विनिट RxC और RxL variant में कौन-कौन से features मिलते हैं उसका वीडियो आपको अमारे यूट्यूब चैनल पर मिल जाएगा और लिंक नीचे description में भी दिया गया है तो फिल आले के लिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं आपसे नेक्ट वीडियो में अगर आपको ये वीडियो पसंद आये तो वीडियो को जरू से लाइक करें और हमारे यूट्यूब चैनल को भी subscribe करें इससे तरह के वीडियो देखने के लिए